बिहार का बार से पुढाना नाता रहा है, यहाँ पर हर वर्ष कोशी और गंगा दोनों मिल कर तबाही मचाती है, कुछ इलाकों को कोशी तबाह करती है, तो कुछ इलाकों को गंगा तबाह करती है, लेकिन कटिहार जीले का कई ऐसा प्रखंड है, जिसको दोनों मिल कर तबाह करती है और मैं इस वक्त मौझूद हूँ कटिहार के कुडशेला में ये वही अस्थान है जहां पर गंगा और कोशी का मिलन होता है आप तस्वीर में देख रहे होंगे कि ये शामने जो है वो कोशी है और कोशी बिलकुल सांत नजर आ रही होगी लेकिन अभी जब नेपाल से करीब 7 लाख क्यूशेक पानी जब छोड़ा गया है उसके बाद से ये स्थती आप देख रहे होंगे कि किस तरीके से धीरे-धीरे कोशी की जो लहरे है वो उठती चली जा रही है और जलस्तर में उर्धी होती नजर आ रही है हम आपको दूर एक तस्वीर दिखाना चाहें जिसको पूरी तरीके से तबाह कर देती है इस वक्त कुर्शेला के कुछ ग्रामीन है जो नीचले इलाकों में धीरे-धीरे पानी प्रवेश कर रहा है पहले से ही ये लोग परेशान और त्राहिमाम थे अब क्या स्थती होने वाली है इनसे बात करेंगे क्या स्थती है अभ पानी कब क्या करेगा कितना तबाह मचाएगा वो तो कहना मुश्किल है हम लोग इससे परसान हो रहे हैं अभी तक क्या होगा और कि तो तो एक ही रस्ता में अगर अगर घटते रही तो गंगा घटते रहे तो कुछ रहत मिलेगा फ़ूड़ा हुआ पानी जितना रहेगा परसान दिन से अब लोग परसान हैं अगर पानी के वृद्धी होती है गंगा के जलस्तर में वृद्धी हो रही है इस से कितना दिन और तबाह रहने वाले हैं यह तो कहना मुश्कील है पानी ही जो भी करेगा से पानी ही करेगा पानी घर जाने के बाद तो हम लोग तो फिर सुखारावाँ अपना अपना घर असान पकर लेंगे अच्छा फड़का बड़ा जगर खोल दिया जाता है या खुला हुआ है भी तो कितने दिन में पानी चले साथ कुछ और भी ग्राविन मौजूद है एक चीज बताईए यह पानी कितना तबाह करती है पानी तो बहुत तबाह करती है हम लोग पानी के अंदर जाते हैं थे पानी में रहते हैं और बच्चे बुची का घांस भुसा ले बहुत परसान है बहुत दूर जाना पड़ता प्रभावित होंगे उब हमारे गाउं के पथख ठोला के कम से कम रखे बाराश चोदो से बहुत परिभारी पर बाध कि इसे कितने गाउंप परभावित होंगे लगवक्ष सोले से सफरे पंचायर है हाँ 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 रहा है अभी अभी पत्थर हो लाव रहते हैं अच्छीज बताइए आप फिर से सुन रहे हैं पानी में वृद्धी हो रही क्या लगड़ा है सुबह सो पानी रात में थोरा सा बढ़ा घटा था लें सुबह सुझे आठ साथ आठ बजे से पानी बढ़ने लगा अब कितना और 15-20 दिन और परसानी होगा चाचा कैसे जिन्दगी जीते हैं आप लोग कहा पर जिन्दगी बिता रहे हैं हम लोग यहां है जो कर जागा मतलब कि यह भी कटने वाला है क्या मतलब कितने दिन तक आप लोग यह जो नजारा है वो देखते हैं या कितना दिन परसानी को जहिलते हैं आप लोग दो माना जहिलते हैं कैसे कि दो में लोगों की इस्तिती होती है हां हर साल में होता है जैक कैसे कि आट बजे रात मीजता है कि रेके कुछ महिलाएं बहुदुरें बात करेंगे कैसे बच्छों को लेके कैसे बहुत खराब एक देखते हैं को उसी गंगा मिया से क्या कहेंगे पानी आई यह रहा है कि आपकें कितना तबाही मचाएगा यह जो मेहना मचाएगा कोई नहीं देख सकता है तो आप सुन रहते हैं कि किस तरीके से जब गंगा और कोशी दोनों की जलस्तर में जब रुद्धी होती है तो किस तरीके से तबाही मचाती है और अभी नेपाल से कडिव 7 लाग क्यूशेक पानी छोड़ा गया है उसके बाद इन लोगों के मन में भय जरूर बन गया है कि फुरसे हम लोगों के घरों में पानी प्रवेश कर जाएगा और स्तती दो माह से पहले से ही खराब है शिविड में आकर भोजन करने को मजबूर हो रहे हैं ये लोग उसके बाद अपने जीवन को एक तटबंध पर बिता रहे हैं वहीं कुछ ग्रामिनों का कहना है कि इस्तती सही नहीं है इसमें भी कटाव सुरू हो चुका है अगर वो कट जाता है तो पूरी तरीके से कटिहार जीला जलमगन हो जाएगा और पूरी तरीके से कटिहार जीले के जो लोग है वो बार प्रभावित हो जाएंगे हलांकि अभी कुछ कट्यार जिले के जो उचे अस्थान है, वहां की इस्थती अभी समानी बनी हुई है, वहां पर पानी नहीं पहुंचा है, लेकिन नीचला इलाका की जो लोग हैं वो बार से प्रभावित हो चुके हैं, और आपने ग्रामिनों से ही शुना कि किस तरीकी की यह स्थती उत्पन हो रही है, और अब कब तक होगा यह काना मुश्किला है, तो इन लोगों का कहना है कि किसी तरीके से मा कोशी और मा गंगा जो है वो दोनों शान्त हो जाए, हलांकि जब गंगा के जलस्तर में कमी होती है, तो कोशी का प्रभाव इन इलाकों को नहीं जह जहलना पड़ता है, थोरा बहुत प्रभाव जहलना पड़ता है, लेकिन जब दोनों के जलस्तर में वर्धी होती है, तो इन लोगों का जीना मुखाल हो जाता है, वहीं जब इन दोनों के जलस्तर में वर्धी नहीं होती है, यह दोनों सांत रहती है, तो इन लोगों का जो